सत श्री अकाल जी, मैं diljit Dosanjh. मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करना चाहता हूं जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। हम सब जानते हैं कि 2020 हम सबके लिए बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस लेके आया। जिन चीज़ों के लिए हम रेडी नहीं थे, जिन चीज़ों के लिए हमने कभी सोचा नहीं था कि हमारी लाइफ में कुछ ऐसा हो जाएगा, वो सब हमने फेस किया। छोटे से लेके बड़ा कारोबार सब प्रभावित हुए इससे। जो जो भी हमने प्लानिंग्स बना रखी थी वैसे नहीं हो सका, ये हम सबको पता है। बहुत सारी हैपन्स हुई, बहुत सारी बातें हैं जो हमारे देश में हुई, बहुत सारा आपने न्यूज़ में देखा, बहुत सारा पढ़ा। मैं उन सब के बारे में जिक्र नहीं करूंगा, कोई भी नेगेटिव बात के लिए मैं ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ। बहुत सारी पॉजिटिव बातें भी इस लॉकडाउन में मैंने सुनी, पढ़ी और देखी भी। एक बड़ी कमाल की उदाहरण है, अगर आपने कहीं पढ़ी हो तो आप जाके चेक कर सकते हैं। महाराष्ट्र के पास एक गांव है जहां पानी की नल की सेवा बंद हो गई थी जिस लॉकडाउन में, तो वहाँ एक पति पत्नी है, उन्होंने 21 दिन में कुआं खोदा और 25 फुट गहरा उन्होंने कुआं खोदा। पहले तो लोग उनका मजाक उड़ा रहे थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपनी ही नहीं पूरे गांव की जो पानी की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व की। ये तो बहुत बड़ी बात है। आप अपने अपने अलावा बाकी लोगों के लिए भी आपने कुछ कर दिखाया। ऐसी बहुत सारी और न्यूज़ होंगी जो शायद हम तक पहुंची नहीं, जो आप लोगों को पता होगी, जो मुझे नहीं पता होगी। मैं भी मैं अगर पर्सनल बात करूं, हम सब ने ज़रूर योगदान दिया हमारे देश के लिए। हम जितना भी हेल्प कर सकते थे अपने अपने एंड पे, जो जो जितना कर सकता था, उसकी बात मैं नहीं करूंगा कि किसने क्या डोनेट किया, मैंने क्या डोनेट किया, वो बातें करने के लिए ये वीडियो नहीं है। मैं पर्सनल बात करना चाहता हूँ। मैं भी मुंबई में था और जो दीदी हमारे खाना बनाने आती थी वो भी लॉकडाउन की वजह से आ नहीं पा रही थी, और तो मैंने यूट्यूब से खाना बनाना सीखा। मुझे पता बहुत सारे लोग कहेंगे कि आप लोग खाने की बात कर रहे हो, आप अफोर्ड कर सकते थे। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको खाना नहीं मिला, जो खाने की वजह से जिनको कितनी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। मुझे पता है, मैं एक साधारण परिवार से हूँ जहाँ मेरे फादर पाँच हज़ार रुपये सरकारी जॉब करते थे और मेरी मॉम कैसे पाँच हज़ार में घर चलाते थे मुझे नहीं पता। आज अगर मैं शायद ऐसा नहीं कर पाऊँगा। प्लस वन में था जब मैं प्लस टू एंटर नहीं हो सका, क्योंकि जो एक फ़ीस थी स्कूल की तरफ से वो मैं दे नहीं पाया था। घर से मैंने मांगी भी नहीं, क्योंकि मुझे पता था कि जो पाँच हज़ार रुपये आते हैं वो पहली दो तीन चार एक तारीख को ही ख़त्म हो जाते हैं। और अगर घर में कोई बीमार पड़ जाए तो सोचने लगते थे कि यार अब क्या करेंगे, कि डरते थे इस बात से कि यार कोई बीमार ना हो जाए, क्योंकि पैसे जो महीने के वो ख़त्म हो जाते थे। तो ऐसी बात नहीं है कि मुझे प्रॉब्लम्स का नहीं पता है, लेकिन मैं कोई भी नेगेटिव बात नहीं करना चाहता हूँ। मैं सिर्फ पॉजिटिव के लिए बात के लिए ये वीडियो बनाई है कि बहुत सारी पॉजिटिव बातें भी हुई हैं। मैंने मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आप अपनी बात ज़रूर मेरे साथ शेयर करना। मैंने खाना बनाना सीखा, मैं मैं एक गायक हूँ, मेरी जो जर्नी है वो एज एन सिंगर स्टार्ट हुई। तो लेकिन अभी फिल्मों में मैं चलो काम करता हूँ तो बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग की वजह से मैं एल्बम पे और अपने गाने पे ध्यान नहीं दे पा रहा था। तो इस दौरान मैंने एक एल्बम भी तैयार की है अपने फैंस के लिए, म्यूज़िक तैयार किया है। तो मैं दो चीज़ें कर पाया अपने लिए। मैं क्या डोनेट किया मैंने, उन सब चीज़ों की मैं बात नहीं कर रहा, या कोई किसी ने क्या काम किया। जिन जिन लोगों ने भी हेल्प की दूसरों की, चाहे वो अपने एक स्टाफ की आ, उन्होंने जो सैलरी है वो पूरी की पूरी दी, या आपने कोई भी बड़ा काम किया, उन सब के लिए बहुत बहुत सबका धन्यवाद। ये वीडियो पर्सनल है कि मैंने ये दो काम इस लॉकडाउन में किए, चाहे जैसी भी सर्कमस्टांसेस थे, लेकिन मैं ये दो पॉजिटिव काम अपने लिए पर्सनली कर पाया। आपने क्या किया, आप अपनी स्टोरी ज़रूर शेयर करें। जिनको आप प्यार करते हैं उनका ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि इन लॉकडाउन में सबके दिमाग में बहुत सारी बातें आई होंगी, बहुत सारी ऐसी ख्याल आए होंगे जो कई बार हम किसी को नहीं बताते, अंदर ही अंदर कोई ऐसी चीज़ें चलने लगती हैं जिससे कई बार बंदा डिप्रेस हो जाता है। तो ये मेरी वीडियो सिर्फ इसलिए है कि आप पॉजिटिव बात अपनी शेयर करें हम सब के साथ, कि हम सबको Positivity मिल सके, हम सबको उसके साथ, क्योंकि अब ये कोरोना जैसे पता नहीं ये जा रहा है आ रहा है, ये है क्या, ये ये बड़ी बातें हैं, हमारी समझ से बाहर है। तो लेकिन इसका जो असर होने वाला है उस चीज़ को कैसे कम कर सकें, हम कैसे पॉजिटिव होके आगे बढ़ सकें, ये सिर्फ उसके लिए वीडियो है। अगर मैं गलत बोल गया हूँ, कुछ गलत किसी के लिए कह गया हूँ, अगर किसी के दिल को ठेस पहुंची हो मेरे किसी शब्दों की वजह से, तो मैं अभी से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ। मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यार। आप अपनी स्टोरी ज़रूर शेयर करना मेरे साथ कि आप इस लॉकडाउन में आपने क्या क्या किया। Thank you.